खुद से थ्रेडिंग करना सीखना चाहते हैं तो आपको 30 इंच का इस तरह से धागा लेके उसको फोल्ड करके एक तरफ नोट लगा लेनी है और उसको 9 से 10 आपको ट्विस्ट देने हैं और अपने हाथों का मूवमेंट आपको इस तरह से करना है जिससे आपके थ्रेड के बीच में हेयर फंस के वो रिमूव हो जाएं। आपको पहले ऐसे प्रैक्टिस करनी है और फिर अपनी लेग्स पे प्रैक्टिस करनी है, किसी और के हैंड पे हेयर रिमूव करने की आपको प्रैक्टिस करनी है। यहाँ आपको अपर लिप करने के लिए आप हाथों की मूवमेंट पे ध्यान दीजिए, किस तरह से हैंड्स आपको मूव करने हैं। ये आपके बहुत काम आएगा। अगर आप पहाड़ों पे रहते हैं तो भी, अगर आप ऊंची ऊंची बिल्डिंग या मेट्रो स्टेशन पे रहते हैं या मेट्रो सिटीज़ में रहते हैं तो भी आपको ये बहुत काम आने वाली है। टंग की हेल्प से हम अपने स्किन को स्ट्रेच कर लेंगे और धीरे धीरे करके इस तरह से अपने बालों को रिमूव करते जाएंगे। नीचे चिन के हेयर भी आप इससे इजीली रिमूव कर सकते हैं अगर आपके हैं चिन एरिया में अनवांटेड हेयर, और आप अपने फोरहेड और आईब्रोज़ को भी बना सकते हैं। कैसे थ्रेड चलेगा ये आपको ध्यान से पूरा वीडियो देखना होगा। अब फेस्टिवल सीज़न में पार्लर में इतनी भीड़ होगी कि नंबर आएगा ही नहीं, क्योंकि सिर्फ एक थ्रेडिंग के लिए पार्लर वाली आपको टाइम नहीं देगी। आपको अगर बहुत ज़्यादा फेशियल वैक्सिंग बहुत काम कराना है तभी वो आपको अटेंशन देगी। तो मेरे चैनल पे आपको वैक्स करने का तरीका, eyebrows बनाने का, hair care, beauty tips, skin care और हाउस होल्ड टिप्स, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी। आप मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, SmileWithPunam, जिसका लिंक अगर आप इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो बायो में है, और अगर इसे यूट्यूब पे देख रहे हैं तो भी आप इसे सब्सक्राइब करके मेरे परिवार के साथ जुड़ सकते हैं। अब है नीचे वाले जो हेयर हैं, जो सबसे मुश्किल पार्ट है, उसे कैसे हम हैंडल करेंगे, कैसे रिमूव करेंगे नीचे की ग्रोथ को। आपको इस तरह से बालों को फंसाना है और स्लोली आपको हेयर इसमें फंसा के रिमूव कर लेने हैं। ये देखिए आंसू भी आ गया है मुझे। It means यहाँ पे टू या थ्री हेयर थे जो रिमूव हुए हैं, अदरवाइज़ मेरी इतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं है, बट आप धीरे धीरे करेंगे तो आप सीख जाएंगे। इसको ट्राई करने से पहले आप आईब्रोज़ बनवा लें और जब थोड़ी सी ग्रोथ आए तब उसको रिमूव करें। अगर आपने अपनी फुल ग्रोथ कर ली तो आपको शेप बनानी नहीं आएगी, आपको इस बात का ध्यान रखना है। अगर आपको आईब्रोज़ में थोड़ी थोड़ी हेयर ग्रोथ है तभी आप इसको थ्रेड से रिमूव करके तभी प्रैक्टिस करें, तो इससे आपकी कभी भी आईब्रोज़ हमेशा पूरे बारह के बारह महीने आपकी आईब्रोज़ बनी रहेंगी और हेयर ग्रोथ कभी भी नहीं आएगी। मेरे हेयर ग्रोथ आती ही नहीं है, बट मैंने आपके लिए वीडियो बना।